सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। हमारा जो चैनल है धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है, आप लोग का बहुत सारा प्यार मिल रहा है, तो इसलिए आप लोग को बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए आज देखते हैं जो Jamal Kudu का नोटेशन हमने दिए थे उसका कैसे डायटोनिक पे बजाया जाए। तो हम जो नोटेशन दिए थे उनमें हम बोले थे इस नोटेशन को आप डायटोनिक में भी बजा सकते हो, ट्रिमोलो में भी बजा सकते हो, और जो आपके पास क्रोमाटिक mouth organ है उसमें तो बजेगा ही। लेकिन जिन लोग के पास डायटोनिक है, क्रोमाटिक नहीं है, तो उन लोगों को, कुछ कुछ लोगों को कहना है जो ये जो नोटेशन है, ये नोटेशन से हम लोग डायटोनिक पे इस गाने को बजाने नहीं पाते हैं। तो इसका मतलब क्या है, नोटेशन में कुछ कमियां हैं जो क्या होता है आप लोग का diatonic mouth organ में नहीं बज रहा है। तो चलिए आज देखते हैं उसी कमियां को, कहाँ पर कमियां हैं। तो इस जानने से पहले हम लोगों को जानना ये बहुत ही ज़रूरी है कि गाने को बजाने से पहले हम लोग किस mouth organ से बजा रहे हैं, ये भी हम लोग को ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। Diatonic mouth organ आपके पास हो या टेन होल्स का हो या ट्वेल्व होल्स का हो, जो भी हो, लेकिन इस diatonic mouth organ तीन किस्म के होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं। तो क्या क्या है, पहला तो आता है solo ट्यून, जो solo ट्यून में होता है। एक होता है आपका orchestra ट्यून और एक होता है richter ट्यून। तो आप लोग के पास कौन सा mouth organ है ये आप लोग को पहले जानना जरूरी है, तब जाके आप लोग को पता चलेगा इस नोटेशन क्यों नहीं बज रहा है। तो चलिए आप पहले देखते हैं solo ट्यून जो है mouth organ, उसमें क्या क्या notes होते हैं और orchestra ट्यून में कौन सा कौन सा notes होते हैं, और आपका जो richter ट्यून है उसमें कौन सा कौन सा notes होते हैं। जो solo ट्यून का mouth organ है उसमें क्या होता है, एक नंबर होल पे रहेगा सा, जो फूकने से निकलता है। एक नंबर होल पे अगर आप खींचिएगा तो क्या निकलेगा, रे निकलेगा। नेक्स्ट होल में क्या होगा, गा निकलेगा फूकने से, खींचने से मा निकलेगा। आप लोगों को लगता है भाई ये तो हम लोग जानते हैं, फिर यही बात का है आप दोहरा रहे। जो जानते हो वो भी बताना होगा, जो नहीं जानते हो वो भी हमको बताना है, ताकि जो नहीं जानते हो वो आप लोग को पता चल जाए। क्या नहीं जानते हो और क्या जानते हो, चलो देखते हैं। तो क्या बोले थे, दो नंबर होल पे अगर खींचिएगा तो माँ निकलेगा, नेक्स्ट तीन नंबर होल पे फिर से फूकिएगा तो पा निकलेगा, खींचिएगा तो क्या होगा, आपका धा निकलेगा। फिर से खींचिएगा चार नंबर होल पे तो आपका नी निकलेगा, फूकिएगा तो सा निकलेगा। फिर चलता है पाँच नंबर होल, पाँच नंबर होल पे अगर फूकिएगा तो आपका क्या होगा, सा निकलेगा, खींचिएगा तो रे निकलेगा। छः नंबर होल पे फिर से फूकिएगा तो गा निकलेगा, खींचिएगा तो आपको क्या होगा, मा निकलेगा। और सात नंबर होल पे जाके अगर आप फूकिएगा तो पा निकलेगा, खींचिएगा तो धा निकलेगा। आठ नंबर होल में जाके आप अगर फूकिएगा तो सा निकलेगा, खींचिएगा तो नी निकलेगा। यानी आपको पहले खींचना है तब नी निकलेगा, फिर खींच फूक के सा बजाना है। नेक्स्ट आता है तो आप क्या होगा, कितना होल हो गया, आठ नंबर तक होल हो गया। अभी रह गया दो ही होल। इस दो होल का जो है विचार से ही आपका पता चलेगा आपका mouth organ कौन सा ट्यूनिंग पे है। तो नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट आता है ninth number hole. Ninth number hole पे अगर आप फूकते हो तो सा निकलेगा, खींचते हो तो रे निकलेगा। अगर नेक्स्ट आता है ten number hole, ten number holes में अगर आप फूकिएगा तो क्या निकलेगा, गा निकलेगा, और खींचिएगा तो माँ निकलेगा। ये हो गया आपका solo ट्यूनिंग, जो आप लोग को पता है ऐसा होता है। लेकिन इसके बाद आता है orchestra ट्यूनिंग। orchestra ट्यूनिंग में क्या है, orchestra ट्यूनिंग ऐसा होता है कि जो orchestra ट्यूनिंग है उसका एक नंबर होल पे आपको मिलेगा पा और खींचने से मिलेगा धा, और दो नंबर होल पे अगर खींचिएगा तो निकलेगा नी, फूकिएगा तो निकलेगा सा। इस तरह आपका तीन नंबर होल से लेकर तीन चार पाँच छः, छः नंबर होल तक आपको क्या होगा, सा रे गा मा पा धा नी सा मिलेगा। फिर से अगर आप जाते हो तो फिर से आपको सात नंबर होल से लेकर टेन नंबर होल यानी दस नंबर होल में भी आपको क्या मिलेगा, सा रे गा मा पा धा नी सा मिलेगा। तो यहाँ क्या हो गया,
पहले वाला जो दो होल है उसमें आपको क्या मिला?
आपको पा धा और नी सा, और लास्ट जो आठ होल है उसमें पूरा ऑक्टेव मिल गया आपका। और इसमें क्या हो गया, हाफ ऑक्टेव हो गया। और solo ट्यूनिंग में क्या था, पहले था पूरा दो ऑक्टेव, लास्ट में था हाफ ऑक्टेव। तो यही फर्क है orchestra ट्यूनिंग और आपका solo ट्यूनिंग में। अभी बारी आता है जो आप लोग के पास mouth organ है उसी का, वो हो गया आपका richter tuning. Richter tuning कौन सा mouth organ है ये आप लोग को जानना बहुत जरूरी है। आप लोग का जो पहला नंबर, तो उस diatonic mouth organ का क्या ट्यूनिंग है वो देख लेते हैं हम लोग, मतलब क्या क्या notes है उस mouth organ का। एक नंबर होल्स पे अगर फूकिएगा तो सा निकलेगा, एक नंबर अगर खींचते हो तो आपको मिलेगा रे। नेक्स्ट आता है दो नंबर होल, दो नंबर होल पे अगर फूकते हो तो गा निकलता है, लेकिन खींचते हो तो माँ नहीं निकलता है, क्या निकलता है, पा निकलता है। फिर, फिर से अगर तीन नंबर होल में कहते हैं फूकते हो तो पा निकलता है, मतलब पा दोनों में ही निकलता है। नेक्स्ट आता है क्या, खींचते हो तो क्या निकलता है, नी निकलता है। तो अभी देखिए क्या हो गया, यह जो तीन होल है, तीन होल में आपको क्या क्या नोट मिला, पहला होल में मिला सा और रे।
नेक्स्ट होल में मिला गा और पा।
और नेक्स्ट जो होल है उसमें मिला है तीन नंबर होल पे क्या, पा और नी। पा इसमें दो मरतबा दिया गया है, क्यों दिया गया है इसका भी कारण कंपनी या तो गलती किया है, नहीं गलती तो बिल्कुल नहीं किया है, गलती है हम लोगों का जो हम लोग इसको खरीदे हैं। तो हम लोग का भी गलती है फिर है नहीं, क्या है क्या नहीं है तो चलिए लास्ट में फिर जाके बताते हैं। इसके बाद जो आता है, इसके बाद जो सात होल आता है उसको आपको क्या मिल जाता है, पूरे का पूरा दो एक्टिव मिल जाता है। तो दो एक्टिव में भी देखिए थोड़ा सा हम बता देते हैं दो एक्टिव कैसे मिलते हैं। यह चार नंबर होल से लेकर चार पाँच छः और सात, ये चारों होल में आपको पूरा फुल एक्टिव मिल जाता है, सात से लेकर सात तक, मतलब सा रे गा मा पा धा नी फिर सा। तो हो गया आठ नोट कंप्लीट। इसके बाद रह गया आपके पास सिर्फ तीन होल्स। इस तीन होल में आपको क्या क्या मिलता है देखिए, इस तीन होल में अगर फूकिएगा पहला नंबर पे आएगा आपका गा, उसके बाद खींचिएगा तो आएगा रे। तो आपको क्या करना होगा, रे निकालने के लिए पहले आपको जो एट नंबर होल है उसमें आपको खींचना होगा और फूकना होगा आपको गा निकालने के लिए। नेक्स्ट आता है आपका ninth number hole. Ninth number hole में अगर आप फूकते हो तो आपको पा निकलेगा, खींचते हो तो माँ निकलेगा। इसके लिए आपको क्या करना है, माँ निकलने में पहले खींचना होगा और पा बजाने के लिए आपको फूकना होगा। फिर देखिए फिर आता है आपका tenth number hole. Tenth number hole पे आपको क्या है, अगर खींचिएगा तो धा निकलेगा, फूकिएगा तो आपका सा निकलेगा। तो लास्ट जो तीन होल है इसमें कौन सा कौन सा नोट गायब है, लास्ट वाला तीन होल में आपका सा और नी जो है गायब है। और पहले वाला जो तीन होल था उसमें क्या क्या गायब था, माँ और धा गायब था। तो इसी के वजह से जो है आप लोग का जो पास डायटोनिक richter tuning का है वो उससे आप लोग गाना बजाना नहीं पाते हो, क्योंकि आप लोग को शायद बेंडिंग या ओवर बेंडिंग नहीं आता है। अगर जिनको आता है तो उनके पास टेन होल्स का हो, ट्वेल्व होल्स का हो, या तो फोर्टीन होल्स का हो, या सिक्सटीन होल्स का हो, या solo ट्यूनिंग का हो, orchestra ट्यूनिंग का हो, या आपका जो आपके पास है richter tuning का, कोई फर्क नहीं पड़ता है। ऑल are इन लोग के पास सेम टू सेम है, क्योंकि इन लोग को बेंडिंग आता है, ओवर बेंडिंग आता है। बेंडिंग और ओवर बेंडिंग के थ्रू आप लोग क्या कर सकते हो, पहले वाला तीन होल्स में जो माँ और धा नहीं है उसको निकाल सकते हो। और क्या है, और ओवर बेंडिंग के द्वारा आप लोग क्या कर सकते हो, ओवर बेंडिंग के द्वारा आप लोग उसमें से क्रोमाटिक नोट निकाल सकते हो। आप लोग को स्लाइडर का जरूरत नहीं पड़ेगा अगर आप लोग को बेंडिंग आता है तो। अगर नहीं आता है तो आपके पास जो richter tuning का mouth organ है वो बेकार है, उससे आप लोग गाना बजाने, खास करके इंडियन गाना बजाने नहीं पाओगे। अगर वेस्टर्न music बजाना चाहते हो तो बहुत ही अच्छा बजेगा richter tuning के लिए। यानी क्या हो गया, richter tuning का जो mouth organ है वो है आपका, वो है आपका वेस्टर्न music बजाने के लिए। तो पहले वाला जो तीन होल्स दिए गए हैं उसमें क्या बजाते हैं उन लोग, पहले वाला जो तीन होल्स है उसमें क्या करते हैं, जो वेस्टर्न music बजाते हैं उन लोग उसमें कॉर्ड बजाते हैं और उसके ऊपर में जो है उससे आप लोग उन लोग गाना बजाता है। तो यही हो गया आप लोग का जो diatonic mouth organ है उसका काम। तो उससे अगर आप लोग हम लोग का इंडियन music बजाना चाहते हो तो आपको या तो solo ट्यूनिंग या orchestra ट्यूनिंग का mouth organ लेना होगा, और नहीं तो आप लोग क्रोमेटिक mouth organ ले सकते हो। अगर नहीं लेते हो तो उसमें आप लोग बिना जो स्लाइडर वाला mouth organ है उससे जिसमें कोमल या तीव्र नोट है वो बजाने नहीं पाओगे। अगर आप लोग को बेंडिंग आता है, ओवर बेंडिंग आता तो जरूर सब में पाओगे। तो देखिए आप लोग का एक सुझाव देते हैं हम, आप लोग एक क्रोमेटिक mouth organ का दाम कितना पड़ता है, कम दाम में लीजिएगा तो दो हज़ार से आपको मिल जाएगा। दो हज़ार रुपया में आपको लोग को टेन हाउस में, तो किसी ब्रांड का हम आ, ये नहीं करते, देख लीजिएगा आप लोग अभी जो है बहुत सारा ऑनलाइन में आप लोग को मिल जाता है। दो हज़ार बाईस सौ में आपको चलने वाला एवरेज चलने वाला mouth organ मिल जाएगा, दो जो तीन चार साल आसानी के साथ बढ़िया चलेगा। उसके बाद उसमें डिस्टर्ब आ सकता है। तो टेन हाउस का mouth organ लीजिएगा फिर भी आपका गाना बज जाएगा। तो ट्वेल्व हाउस का लेते हो तो आपका तीन हज़ार पड़ेगा, तीन हज़ार में एक mouth organ ले लिए तो आपका बहुत ही अच्छा चलेगा। तो बेंडिंग तो बजाना बहुत ही मुश्किल है, जिसके लिए diatonic mouth organ का जो है वैल्यू हम लोग के पास जीरो हो गया, क्योंकि बेंडिंग के बेंडिंग के थ्रू बजाना बहुत ही मुश्किल है। तो नेक्स्ट बात आता है प्राइस का। प्राइस का मामले में जाइएगा तो देखिए diatonic mouth organ पाँच सौ में मिल जाता है। तो जो पाँच सौ में मिल रहा है वो तो आप इंडियन music बजाना नहीं पाते हो, उसको बजाना चाहते हो तो वेस्टर्न music बजेगा। अगर आप इंडियन music बजाना चाहते हो तो आपको चार हज़ार के लगभग जाना होगा, तीन से लेकर चार हज़ार में लेना होगा। तीन हज़ार चार हज़ार में अगर डायटोनिक लेना चाहते हो तो उस पैसे से आपको क्या क्रोमेटिक मिल जाएगा। तो क्या जरूरी है हमको डायटोनिक लेना? अगर डायटोनिक लेना है तो आपको क्या करना है, चार हज़ार में जाना होगा, orchestra या तो आपको solo ट्यूनिंग वाला mouth organ लेना होगा। आप जहाँ से भी खरीद रहे हो वहाँ से आपको कंफर्म करना है जहाँ ये mouth organ डायटोनिक तो है लेकिन solo ट्यून या orchestra ट्यूनिंग में तो है। अगर है तो आप क्या करते हैं, इंडियन music जो है उसको जिस जिसमें क्रोमेटिक नोट नहीं है वही गाना बजा सकते हो। क्रोमेटिक notes रहेगा तो आपको स्लाइडर वाला mouth organ ही चाहिए ताकि आप आसानी के साथ बजा सको। अगर आपको मुश्किल रास्ते पे जाना है, आपको बेंडिंग करना है, तो डायटोनिक जो solo ट्यून है उस पर भी आप क्रोमेटिक नोट बजा सकते हो। तो इसलिए देखिए आप लोग के पास जो mouth organ है वो थोड़ा सा देखिएगा बजा के कौन सा कौन सा नोट निकाल रहा है। आप लोग को ऐसा लग, ऐसा भी लग रहा होगा अरे भाई मेरा mouth organ में तो धा का नोट है ही नहीं, कहाँ नहीं दिया, लेकिन दिया है तो बजाना होगा आपको। आपको उसको बजाने के लिए जो टेक्निक है उसको बहुत ही सीखना होगा, बहुत ही अच्छी तरीके से सीखना होगा और बहुत ही टाइम देना पड़ेगा उसमें। इतना टाइम लगता है उसमें, इतना टाइम लगता है कि मत पूछिए। तो उससे बेहतर है आप लोग के पास जो कम दाम वाला जो डायटोनिक का mouth organ लिया, दामी भी लिए हो तो उसको हो सकता है रीसेलिंग भी कर सकते हो। बहुत सारे लोग हैं जो रीसेलिंग कर देते हैं उसको ऑनलाइन पे, या तो उसको शौक के तौर पर रख दीजिए घर पे या छोटे बच्चे को दे दीजिए खेलने के लिए, और आप एक क्रोमेटिक mouth organ ले लीजिए, सबसे बढ़िया है। आज तो आज का वीडियो यही तक था। तो उम्मीद करते तो आप लोग का दिल में जो क्वेश्चन था उसका सारे क्वेश्चन का जवाब मिल गया। अगर आप लोग के पास और भी कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, या तो, तो स्क्रीन पे दिए गए मेरे जो मोबाइल नंबर है उसमें व्हाट्सएप या तो फ़ोन भी कर सकते हो।